तो भाई नमस्ते, सत श्री अकाल, हेलो, और जिस भी भाषा में ग्रीटिंग समझ आती है उस भाषा में समझ लो। तो भाई क्या हाल चाल है सबके? बढ़िया ही होंगे। क्रिसमस, न्यू ईयर, पार्टीज इतना सब चल रहा है यार, बढ़िया ही होने चाहिए। तो मैं हूँ आपके RJ Piyush, वापस आ गया हूँ विद tias fm. तो यार क्रिसमस जा चुका है पर पार्टी अभी ख़त्म नहीं हुई है मेरे दोस्त, कॉज न्यू ईयर तो अभी रहता है। इसलिए आज हम न्यू ईयर के बारे में बात करेंगे, थोड़ी मस्ती करेंगे, थोड़े नए नए लोगों से बात करेंगे और थोड़े बड़े लोगों से भी बात करेंगे। यार तुम्हें पता है न्यू ईयर का भी ना अपना ही मज़ा है। न्यू रेजोल्यूशंस, नया साल, उम्मीदें, रेजोल्यूशंस, इस पर थोड़ी देर पे हम आते हैं। पर यार अभी मेरे दिमाग में ना एक और बात क्लिक कर रही है। कभी तुमने एक बात गौर करी है? गौर क्या करी होगी सबने ये बात कि हम एक जनवरी से ज़्यादा थर्टी फर्स्ट को सेलिब्रेट करना चालू कर देते हैं। भाई साहब तुम उस दिन कहीं भी चले जाओ, इतनी ज़्यादा भीड़ होती है, इतनी ज़्यादा भीड़ होती है कि पूछो मत। और मज़े की बात बताऊँ क्या है कि इतनी भीड़ एक जनवरी को नहीं होगी जितनी भीड़ थर्टी फर्स्ट को होगी। और भाई जैसे ही उस रात के बारह बजते हैं, बारह छोड़ो पहले ग्यारह की बात करते हैं, जैसे ही ग्यारह बज रहे होते हैं तुम्हें कोई सन्नाटा फील होता है अपने आसपास? अब ये मत बोलना कि भाई पीयूष मैं तो पार्टी में होता हूँ, मैं तो नाच रहा होता हूँ। नहीं, तुम घर पे हो तो कोई सन्नाटा फील होता है अपने आसपास। That is the practical demonstration of तूफान से आने के पहले की शांति। बेकार जोक था, पता है मुझे, पर यार ये बात तो तुम्हें माननी पड़ेगी कि हम इकतीस को ज़्यादा नाचना चालू कर देते हैं एक जनवरी से ज़्यादा। तो टॉपिक पे वापस आते हैं। जैसे ही बारह बज रहे होते हैं, तुम जैसे ही बारह बजे मतलब, मतलब अभी बारह बजे ही है कि तुम्हारा फ़ोन ऐसे बजना चालू हो जाएगा, happy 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 new year, new year, happy new year, happy new year. इतना हैप्पी होता नहीं है वो जितना वो लोग बना देते हैं। चलो वो भी कौन सा मना ही रहे हैं, प्रिटेंड ही कर रहे हैं, फॉर्मेलिटी। यार तुम्हें ऐसा नहीं लगता कि मैं थोड़ा ज़्यादा ज्ञान दे देता हूँ, कभी कभी थोड़ी ज़्यादा बकवास कर लेता हूँ? कोई बात नहीं, थोड़ी बकवास करूँगा फिर थोड़ा एंटरटेन करूँगा, पूरी मस्ती करेंगे। तो यार अब मैं एक मेरा एक दोस्त है, उसको तो मैं बुलाऊंगा, अच्छे से हम बात करेंगे, पर उसके ना थोड़े सेलिब्रिटीज़ के साथ कांटेक्ट है, तो हमारी डील हुई है कि मैं उसको पॉडकास्ट में बुलाऊंगा और वो हमें सेलिब्रिटीज़ से बात करवाएगा। आज बजट है हमारा, वो इतना बिजी इंसान है कि वो यहाँ आएगा भी नहीं, हम उसके साथ कॉल पे बात करेंगे। तो कोई चलिए कॉल मिलाते हैं उसको। हेलो भाई, क्या हाल चाल?
बस न्यू ईयर आने वाला है तो।
तो सचिन भाई, क्या प्लान्स हैं आपके इस बार न्यू ईयर के?
चल ये तो होगी मजाक की बात। मैं अपने न्यू ईयर का दिन ना नेकी के राह पर चलकर शुरू करूंगा।
वाह
मैं गरीबों को गर्म कपड़े देकर उन्हें इस कड़ाके की ठंड से बचाने की कोशिश करूंगा।
पक्का करोगे ना ऐसा? कहीं से वैसे बोल के निकल जाओगे।
चल ये तो होगी मेरी बात। अब चलो पूछते हैं कुछ जाने माने सितारों से कि उनके क्या न्यू ईयर के प्लान्स हैं। तो तू बता किसको सबसे पहले कॉल मिलाई जाए?
अम, सनी देओल सर को कॉल कर सकते हैं अगर आप कंफर्टेबल हो तो।
ओ सनी देओल सर को। चलो कॉल मिलाते हैं फिर उन्हें। हेलो, कौन बोल रहा है?
हेलो, आप सनी देओल सर बोल रहे हैं? ओ सर, आपसे हमारी कल बात हुई थी कि आप हमारी सनी देओल सर से बात करवाएंगे।
सर अभी फ्री नहीं है।
Sir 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 sir, आपको याद होगा कुछ पेटीएम यूपीआई बात हुई थी हमारे बीच।
ओ पेटीएम, रुक अभी बात करवाता हूँ। हेलो, कौन बोल रहा है?
सर मैं RJ Piyush बोल रहा हूँ विद टायर स्टूडियो।
अबे कौन RJ Piyush? मैं किसी RJ Piyush को नहीं जानता। लगता है तुम नए हो।
सर ये लाइव रिकॉर्ड हो रहा है।
क्या लाइव रिकॉर्डिंग कर रहे हो? अबे किससे पूछ के तुम ये लाइव रिकॉर्डिंग कर रहे हो? ओए,
लगता है सचिन सर बुरा मान गए।
लगता है यार सर कुछ ज़्यादा ही गुस्सा हो गए। क्यों ना अब सलमान खान सर से बात की जाए।
ओ व्यूज, लाइक्स, कमेंट्स।
अबे कंट्रोल कर बे निर्लज। चलो अब सलमान सर को ही फ़ोन लगाया जाए। हेलो पीयूष, कैसे हो तुम?
बिल्कुल सही सर, आप बताइए। तो सर आपसे आपसे ही पूछ लेते हैं, छोटा सवाल है, क्या प्लान्स हैं आपके न्यू ईयर के?
अरे मेरे न्यू ईयर के प्लान्स क्या करोगे तुम जान के। चलो वैसे मैं तुम्हें बता ही देता हूँ कि आप लोगों को एंटरटेन करना through Bigg Boss and movies, यही है मेरे न्यू ईयर के plans.
Okay sir, thank you thank you thank you.
चलो अब हम रखते हैं। हम्म।
अरे लगता है फ़ोन कट हो गया। सच में ही बहुत बिजी इंसान है लगता है सचिन। कोई बात नहीं सचिन, अगर आप ये देख रहे हो तो थैंक यू सो मच अपनी अनोखी आवाज़ों से हमें एंटरटेन करने के लिए। तो भाई वेलकम बैक, मैं RJ Piyush वापस आ गया हूँ विद tias fm। तो भाई जैसा मैंने कहा था, अभी तो सरप्राइजेस स्टार्ट हुए हैं और आप सोच रहे होंगे ये कौन मेरे साथ बैठा है जो इतना एक्साइटमेंट में है। तो भाई ये है आज हमारा सेकंड गेस्ट और मेरी बहुत अच्छी दोस्त मनप्रीत। तो मनप्रीत, क्या हाल चाल?
शुक्रिया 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 बहनों भाइयों, मेरे भाई पीयूष, शुक्रिया मुझे मौका देने का सबके साथ न्यू ईयर प्लान्स शेयर करने का। सो हेलो दिल्ली, दिल वालों की दिल थाम के बैठी न्यू ईयर प्लान्स सुनने के लिए। वैसे पार्टी शार्टी तो सबने प्लान कर ही रखी होगी, क्यों है ना गाइस? इससे कुछ हट के बताती हूँ मैं आपको।
पीयूष, मेरे कल एक फ्रेंड की कॉल आई, कहता bro what your plans for first Jan man.
के हम्म।
मैं वही रजाई में मस्त बैठ के अपनी कॉफ़ी एंजॉय कर रही थी। इस बंदे ने इतनी मोटिवेशनल प्लान शेयर किए मेरे साथ कि मेरी कॉफ़ी भी मोटिवेशनल होकर बाहर आने लगी।
के
भाई ये बंदा पूरे आधा घंटा खा गया मेरा मोटिवेशनल प्लान शेयर करते करते। He said bro Vaishno Devi चलते हैं थर्टी फर्स्ट की नाइट को दर्शन करने। आई सेड ठीक है ब्रो चलो।
ओ
Then he said नहीं नहीं ब्रो गोवा चलते हैं, पैकिंग कर ले। And then he flipped again. और जो इसने भाजी पाव करी है मेरे दिमाग की, तो समझ ही क्या होगा।
काफ़ी यूनिक दोस्त है आपका, फुल साउथ दिल्ली वाइब्स वाला। <laughs> तो मनप्रीत, क्या प्लान है फिर न्यू ईयर के हमारे?
न्यू ईयर के प्लान्स मेरे कुछ आइडिया आया है दिमाग में कि ऐसे करते हैं अपने कुछ रिलेटिव्स को कॉल करके उनके न्यू ईयर प्लान सुनते हैं कि 2022 की शुरुआत उनकी कैसे होएगी।
ओके ओके, तो अब हम एक कॉल करने जा रहे हैं। तो मनप्रीत, अगर आपको याद होगा, आपके एक रिलेटिव हैं जिनका नाम गजेंद्र या तो आज हम उनको ही कॉल करने वाले हैं।
गजेंद्र भाव।
उनको बिल्कुल नहीं पता कि आज हम उनको स्टूडियो से कॉल करने वाले हैं, तो बहुत मज़ा आने वाला है। तो लेट्स गो। लग गया लग गया लग गया। हेलो, आप गजेंद्र बोल रहे हैं?
हेलो, और आप सुरेंद्र बोल रहे हैं?
<laughs> नहीं नहीं, सबका नाम थोड़ी यार से ख़त्म होगा सर।
ये भी बात भी ठीक है।
तो गजेंद्र भाऊ, अगर आपको याद है, आपकी एक बहुत अच्छी रिलेटिव है, वो आज हमारे साथ स्टूडियो में है, तो मैं आपकी बात कराता हूँ उनसे, आप उनकी आवाज़ पहचानिए कौन है वो।
हेलो गजेंद्र भाव, नमस्कार, कैसे हो?
आप बोन खोल रहे हो, पहले ये बताओ।
अरे आपने मुझे नहीं पहचाना गजेंद्र भाव?
नहीं, मैं सोच रहा हूँ अभी तक।
अरे बचपन में तो आया आपने साथ में भाव।
अच्छा, काले कपड़े पहनती थी, शरारती करती थी और आइसक्रीम खाती थी।
हाँ जी हाँ जी, पहचान गए आप मुझे।
हाँ, मनप्रीत।
मनप्रीत, आपकी प्यारी मनप्रीत गजेंद्र भाव। तो गजेंद्र भाव, हमने आपको फ़ोन मिलाया है इसलिए हम अभी स्टूडियो में बैठे थे, तो हम सबके अपने रिश्तेदारों को फ़ोन करके उनके न्यू ईयर के क्या प्लान्स है, 2022 के क्या रेजोल्यूशन है, वो जानने के लिए कॉल किया आपको।
तो गजेंद्र भाई, क्या प्लान्स हैं आपके न्यू ईयर के इस साल?
मेरा प्लान है सुबह भी खाना, दोपहर में भी खाना, शाम में भी खाना, रात में भी खाना और सो जाना।
क्या बात है, आप तो मेरे टाइप के पीपल हैं बिल्कुल। <laughs> तो गजेंद्र भाई, पूछना तो बनता नहीं है, पर सबसे पूछ रहे हैं, आपसे भी पूछ लेते हैं, क्या रेजोल्यूशन हैं आपके इस साल?
मेरे हर साल का रेजोल्यूशन एक ही है, अपने पेट की मेंटेनेंस करना।
क्या बात है, लगता है ये आप फॉलो कर ही देंगे।
और आपको भी करना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, साल के एंड में आपको बताऊंगा कि फॉलो हुआ या नहीं हुआ। तो thank you so much Gajendra भाई आने के लिए, अपने अच्छा रेजोल्यूशन बताने के लिए, थैंक यू सो मच। तो मनप्रीत, जैसे जिनसे ऐसे इनसे हमने बात करी, ऐसा लग रहा है कि जैसे अपने पेट की बात कर रहे थे, ये यहाँ फिट भी नहीं आ पाते। काफ़ी अतरंगी रिलेटिव दोस्त हैं आपके, आए मस्त से।
वो तो आपने सुन ही लिया होगा अभी गजेंद्र भाव को।
बिल्कुल मनप्रीत, बहुत मज़ा आया मेरे को और आशा करता हूँ इनको भी आया होगा। तो थैंक यू सो मच यहाँ पे आने के लिए और हमारा टाइम अच्छा बनाने के लिए।
थैंक यू पीयूष, इतना एंटरटेनिंग सेशन बनाने के लिए इसको।
तो अभी हमने जैसे गजेंद्र भाई से बात करी तो मुझे रेजोल्यूशन से ना एक बात याद आ रही है। रेजोल्यूशंस पता यार रेजोल्यूशंस का भी ना इंडिया में अलग ही समय है। हम हर साल कोई ना कोई रेजोल्यूशन लेते हैं और दो दिन बाद रेजोल्यूशन का मतलब ही भूल जाते हैं और बड़ी ठाट में आके कहते हैं कि कोई ना, ये आखिरी साल थोड़ी है, अगले साल कर लेंगे। एंड ट्रस्ट मी वो अगला साल कभी नहीं आता। पता है, अगर तुम मेरी बात सुनना चाहोगे, वैसे सुनते तो हो नहीं, पर अगर मैं एक बात बोल दूँ, अगर तुम्हें कुछ करने का ठानना है ना तो करके दिखाओ। रेजोल्यूशन लेना, तोड़ना, इस पर टाइम वेस्ट मत करो। तो गाइस स्वागत करिए मेरे आज के आखिरी गेस्ट का। अब आप सोच रहे होंगे कि ये कौन है, ये भी मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं, मेरे सारे अच्छे दोस्त हैं यार, शिवम। तो शिवम क्या हाल चाल?
बढ़िया पीयूष भाई, आप बताओ आप कैसे हो?
बिल्कुल सही है, न्यू ईयर चल रहा है, अच्छे ही होंगे।
न्यू ईयर में सबको अच्छा ही रहना चाहिए और रहेंगे भी।
तो शिवम भाई मैं सबसे पूछ रहा हूँ, आपसे भी पूछ ही लेता हूँ, क्या प्लान्स हैं आपके न्यू ईयर के?
भाई मेरे प्लान गाना बजाना और लोगों को झुमाना।
अरे क्या ही बात है, ऐसे ही होना चाहिए सबको। तो इस बार कोई रेजोल्यूशन लिया है?
जनता मैं आ गया हूँ आपके सामने और आप लोगों को लग रहा है कि मैं आपको कोई मोटिवेशनल स्पीच देने आया हूँ। नहीं, मैं आपका माइंड रिफ्रेश करने आया हूँ और जैसा आप लोगों का मूड पार्टी वाला हो रहा है मैं उसे कंटिन्यू करने आया हूँ। तो आप लोग सोच रहे होंगे वो कैसे? अरे भाई अभी तो बताया था, बताऊंगा नहीं, गा के सुनाऊंगा।
ओके, तो शिवम हमारे लिए आज गाना गाने वाले हैं। Okay Shivam, let's go.
जिंदगी एक सफर है सुहाना, यहाँ कल क्या हो किसने जाना। जिंदगी एक सफर है सुहाना, यहाँ कल क्या हो किसने जाना।
युडले युडले you युडले युडले you.
ओले ओले यो, ओले ओले यो।
Thank you so much Shivam, इतना अच्छा गाना प्रेजेंट करने के लिए। तो गाइस आज के ये थे हमारे आखिरी गेस्ट। अगर पसंद आया तो लाइक करिए, comment करिए, शेयर करिए और इतने अच्छे लाइक कर दीजिए कि यार मैं दोबारा कल मिलूंगा एक नए टॉपिक के साथ। Thank you so much. And apart from that मस्ती गाइस, घर पे रहिए, stay home, stay safe, parties avoid करिए, जितनी हो सकती है उतनी करिए और मास्क पहनिए।